कम्युनिटी। दोस्तों, जब मुझे आना होता है तो सौ लोग होते हैं और नहीं तो डेली बेसिस पे कुछ चालीस पैंतालीस पचास लोग होते हैं। बहरहाल दोस्तों, 21 दिन हमारी इस जर्नी को स्टार्ट होने में रह गए हैं। ये जर्नी मैंने आपको इसलिए बोली क्योंकि ओरिजिनली WYZTH का जन्म अब हो रहा है। जो हमने सोचा था टोकन से, जो हम अपनी ब्लॉकचेन पे आए, ब्लॉकचेन से जो हमारा नेटिव कॉइन था, और नेटिव कॉइन का अब जो बेसिकली आप कह सकते हैं लिस्टिंग में वर्ल्ड वाइड जा रहा है, वहाँ से हमारी जर्नी शुरू होने वाली है। हम में से बहुत लोगों को इस बात का शायद प्रकोष्ठ होगा कि इनकी जर्नी खत्म हो गई है, लेकिन यकीन मानिएगा जिस तरीके से ऑर्गेनिकली या कम से कम लिस्टिंग तक जिस तरीके से आगे बढ़ना है, वो अप्रोप्रिएट माध्यम हम लोग यहाँ अडॉप्ट कर चुके हैं। और दोबारा से याद दिलाना चाहूंगा, ये लास्ट मौका है बीस डॉलर के WYZTH में अपने आप को कैपिटलाइज करना या बुलाने का। ये बात भी मैं आपको सभी को यहाँ पर एक ड्राइव कर देता हूँ। शायद मेरी स्क्रीन पे आप सभी लोगों को दिखाई दे पड़ रहा होगा कि दस आठ दो हजार चौबीस यानी कि आज सैंतालीस हजार WYZTH हमारे बर्न हो चुके हैं। इसका मतलब नौ लाख चालीस हजार डॉलर का टीवीएल हमारा लॉक्ड हो गया है। और अगर एक करोड़ WYZTH हमारा बाहर है तो आठ रुपये छियालीस पैसे का इसका रेट बनता है। इसका मतलब ये हुआ कि जब हम लोग यहाँ पर लिस्टिंग में जाएंगे तो यहाँ पर बीस डॉलर का जो सपोर्ट लेवल है वो आठ रुपये छियालीस पैसे है। हो सकता है ये एक रुपये, दो रुपये, तीन रुपये, चार रुपये, पांच रुपये भी हो, और हो सकता है ये दस रुपये, बीस रुपये, सौ रुपये या दो सौ रुपये भी हो। संजय चौहान जी, आप हाथ उठा रहे हैं, मैं आपका सवाल ले लूंगा लास्ट में, मैं लेता ही हूँ शनिवार को, आप शायद पहली बार आए हैं तो हाथ उठाने मतलब ठीक है, लेकिन जब कहूंगा तब उठा लीजिएगा। तो बहरहाल, तो यहाँ पर मैंने जो आपको ये कैलकुलेशन समझाई है वो कैलकुलेशन इसलिए समझाई है कि आप में से बहुत सारे लोग आज की तारीख में यहाँ पर भर भर के पैसा कमा रहे हैं। और मैं फिर से आप सभी लोगों को यहाँ ज्ञात कराना चाहूंगा कि हो सकता है इन लोगों के अभिज्ञता या इनके जो दूसरे आप कह सकते हैं लोग हैं जो अभिज्ञता के कारण यहाँ समझ नहीं पा रहे कि किस तरीके से हम प्राइस डिस्कवरी में जा रहे हैं, किस तरीके से हम डिमांड क्रिएशन में जा रहे हैं, किस तरीके से हम और ऑर्गेनिकली यहाँ पर ट्रेडिंग कम्युनिटी को इनवाइट कर रहे हैं, क्योंकि यहाँ पर आने वाले लोग बहुत कम हैं। और मैं याद दिलाना चाहता हूँ, कल भी एएम में हुआ है, तीन सौ एक लोगों ने यहाँ पर इसको ऑलरेडी सुन लिया है हमारे प्लेटफॉर्म से। आप एसबिट में जाएंगे तो ऑलरेडी ये बारह सौ लोग वहां पर सुन चुके हैं। इसकी भी अगर आपको यहाँ पर देखना है तो आप एसबिट पे यहाँ चले जाइए और यहाँ पे जाने के बाद आपको दिखाई पड़ जाएगा कि कितने लोगों ने सुना है।
इसके बाद अगर हम ध्यान से यहाँ पर समझें या ध्यान से देखना चाहें तो आप देख पाएंगे कि हमने ना केवल यहाँ एसबिट के साथ किया है, बल्कि हम तमाम तरीके से यहाँ पर ए में सेशंस कर रहे हैं, जिसमें कि Crypto प्रोस में अल्सा ने किया था, जहाँ पे दो सौ छियासी लोगों ने सुना है। इससे पहले हमने यहाँ पर फेमेक्स के साथ किया था, फेमेक्स पे लगभग एक हज़ार आठ सौ लोगों ने सुना है। तो ये सब मैं आपको इसलिए दिखा रहा हूँ दोस्तों कि ये एक्सचेंज की वो कम्युनिटी है जो ट्रेडिंग कम्युनिटी से बिलोंग करती है, और ये ट्रेडिंग कम्युनिटी वालों को जब यहाँ पे अपने एक्सचेंज पे पहले ही दिन ये एक रुपये, दो रुपये, तीन रुपये, चार रुपये, पाँच रुपये, सात रुपये, दस रुपये या बीस रुपये, पचास रुपये, सौ रुपये, पता नहीं कितना दिखाई देगा। तो यकीन मानिएगा यहाँ पर जितने भी लोग बिजनेस कर रहे होंगे और जितने भी यहाँ पर नई कम्युनिटी मेंबर आ रहे होंगे, वो तमाम लोगों को यहाँ पर WyZth लगेगा ही लगेगा। और ये WyZth यहाँ तो वो उन सभी लोगों के माध्यम से खरीदेंगे जो पहले से ही होल्डिंग कैपेसिटी में है, और अगर खरीदेंगे तो ये करंट रेट पे खरीदेंगे या फिर एक्सचेंज के माध्यम से आप यहाँ पे बाई सेल के ऑर्डर लगाएंगे, तो वहां पर जो भी बेचने आएगा। मैं इस meeting के माध्यम से इस बात को बताना चाहूंगा दोस्तों, लगभग सत्रह लाख WyZth से ज्यादा मैं मंथली, इसका मतलब ये है क्वार्टर जीरो अक्टूबर नवंबर दिसंबर और क्वार्टर वन 2025 से लेकर दिसंबर 2025 तक क्वार्टर चार, इन पूरे पांच क्वार्टर के अंदर मैं लगभग ढाई करोड़ ही WyZth यहां पर सेल करूंगा। ढाई करोड़ से ज्यादा WyZth सेल नहीं करूंगा, चाहे इसका रेट एक रुपए हो, चाहे इसका रेट एक हजार रुपए हो, चाहे इसका रेट दस हजार रुपए हो, क्योंकि ऑलरेडी जो कम्युनिटी market के अंदर है हम उसको पूरा मौका देंगे वो एक रुपए से लेकर और जहां तक की भी WyZth की जर्नी चलनी होगी, सौ रुपए जाए, हजार रुपए जाए, पांच सौ रुपए जाए, चार सौ रुपए जाए, तीन सौ रुपए जाए, तीस रुपए जाए, अस्सी रुपए जाए, सत्तर रुपए जाए, आठ रुपए जाए, एक रुपए जाए, दो रुपए जाए, कहीं पे भी उस जर्नी में वो मेरे भागीदार होंगे। और एक तरफ की बाइंग आपको यहाँ पे दिखाई दे रही है, एक तरफ की बाइंग मैं इसलिए बोल रहा हूं, ध्यान से सुनिएगा आगे की बात। सैंतालीस हजार WyZth का मतलब होता है सैंतालीस सैंतालीस हजार इंटू बीस डॉलर, नौ लाख चालीस हजार डॉलर का मतलब होता है तकरीबन इंडिया करेंसी में साढ़े आठ करोड़ रुपए। साढ़े आठ करोड़ रुपए का बिजनेस अगर यहां पर हो चुका है WyZth में, तो इसका मतलब साढ़े आठ करोड़ रुपए का दो गुना या तीन गुना चौबीस से पच्चीस या तीस करोड़ रुपए का WyZth बिकने वाला है अगले छह महीने में या अगले साल में। तो अगर ये पच्चीस करोड़ का WyZth बिकने वाला है अगले साल में, तो यकीन मानिएगा आज ही मेरे हिसाब से इसका भाव पच्चीस रुपए है, और अगर ऊपर में हम इसको देखें तो आज ही इसका भाव सौ रुपए तो है।
और तमाम तरीके से ये जितने भी होल्डिंग कैपेसिटी में लोग हैं जो हमारे साथ शायद यहाँ पर हमारी WyScale ब्रोकरेज का हिस्सा या WyScale आप कह सकते हैं रेफरल का हिस्सा नहीं बनना चाहते हैं, वो तमाम लोग यहाँ पर खुद एंजॉय करने वाले हैं। लेकिन ये जो बेसिकली आपने नौ लाख चालीस हजार डॉलर का WYZTH यहाँ पे बर्न किया है या लगभग साढ़े आठ करोड़ का, यकीन मानिएगा यहाँ पर अभी तक ये पैसा सिस्टम के पास नहीं आया है। ये पैसा तमाम आप लोगों के पास गया है जिनको हमने टू बी कमिटेड रेट दिया था बीस डॉलर, और आज यहाँ पे कर दिखाया कि बीस डॉलर का WYZTH सिस्टम ने WYZTH वापस लिया है। लेकिन आने वाले टाइम में आप लोग या तो खुद अपना WYZTH सेल करेंगे या आप उन लोगों से संपर्क करके WYZTH को खरीदेंगे जो पी टू पी में आपको करंट भाव एक्सचेंज के ऊपर WYZTH को बेचेंगे, या आप एक्सचेंज के ऊपर यहाँ पे WYZTH खरीदेंगे। तो ये तीन कंडीशन मैंने आप सभी लोगों के सामने बताई हैं, स्टैटिस्टिक्स से रिलेटेड है या नेचुरल आप कह सकते हैं ऑर्गेनिक वे में डिमांड सप्लाई से रिलेटेड है। और ये तमाम बात मैं इसलिए समझा रहा हूं कि निन्यानवे लोगों में से लगभग चालीस लोग ऐसे हैं जो छुप के सिर्फ देखने आते हैं चल क्या रहा है। और मैं गारंटी के साथ बता सकता हूं, आज नहीं तो कल, नहीं तो परसों, नहीं तो तरसों आना यही है लौट के। उसके लिए आगे और एक चीज दिखाने वाला हूं। तो दोस्तों आज की जो बात मैंने आपको बताई है वो इसलिए समझाई है कि हम बहुत तेजी से एक्सचेंज लिस्टिंग के साथ साथ, जो कि आपको यहाँ दिखाई पड़ रहा है, ये दे दे रहे हैं दस वाई यू जी एक्स है, उसका लोगो लग जाएगा यहाँ पे तमाम तरीके से मंथ बाई मंथ। शायद यहाँ पर मैं पैंतीस चालीस पचास एक्सचेंज दिसंबर तक कर लूं। और उसके साथ साथ मैं बता दूं जो इंटरनेशनल कम्युनिटी ऑलरेडी हमारी यहाँ चल रही है, जैसे अल्सा मैडम ने भी आपको बताया फार्मिंग के ऊपर, ये रियलिस्टिक फॉर्म में चल रही है। ऐसा कोई नहीं है कि हमने कोई गोरा सौ डॉलर का लिया हो और उसको हम जूम मीटिंग में बिठा देते हैं। नो एंड नेवर। हम यहाँ पे रियलिस्टिक तरीके से ऑलरेडी डब्ल्यू आई एस यानी कि WyScale के नेटिव टोकन को भी फैला रहे हैं और उसकी यहाँ पर कम्युनिटी बना रहे हैं। और यहाँ पर ऑलरेडी ठीक ठाक लगभग आप कह सकते हैं हजार लोगों के आसपास की कम्युनिटी हमने पिछले छह महीने में अचीव कर ली है। और, और आने वाले टाइम में मुझे ऐसा लगता है ये भी कम्युनिटी हमारी बहुत तेजी से हिस्सेदारी बनने वाली है। इसी के साथ साथ आज मैं आपको बता दूं, जो बहुत दिनों से मैं आप सभी लोगों को बार बार बोल रहा था, आप सभी लोगों को चेता रहा था, समझा रहा था, और हो सकता है बहुत लोगों को ये बात समझ में आ भी गई कि देखिए यहाँ पर हम लोग WyScale बोर्ड को इंट्रोड्यूस करने जा रहे हैं। ये फुल स्क्रीन है अल्सा या कट के दिख रहा है?
सर ये कट के दिख रहा है थोड़ा सा।
अल्सा
कट।
ओके, कोई, कोई बात नहीं, मैं इसको ठीक कर देता हूँ।
जी अभी सही है सर।
करेक्ट, अभी सही दिख रहा होगा।
सर।
देखिए WyScale को हम दोस्तों आने वाले टाइम में एक ऐसा Crypto इन्वेस्टिंग प्लेटफॉर्म बनाने जा रहे हैं जहां पे आप अपने रेफरल के साथ साथ, यानी कि रेफरल रिवॉर्ड कमाने के साथ साथ, यानी कि C to C market, client to client market के साथ साथ आप अपनी ब्रोकरेज फर्म भी स्टार्ट कर सकते हैं। और यहां से मैं शंखनाद कर रहा हूं आज, अगले लगभग तीन हफ्तों में, रेगुलर तीन तीन हफ्तों में हम तीन तरह के प्लेटफॉर्म यहाँ पे दे रहे हैं। अगर आप ध्यान से देखें तो आप WyScale बोट में इस टाइम पीपीटी पे आ चुके हैं और इस पीपीटी में आप यहाँ पर समझ पा रहे हैं कि आप एज अ ट्रेडर या तो आ सकते हैं या एज अ ब्रोकर आ सकते हैं, और दोनों ही कंडीशन में market में जो आपको यहाँ पर तमाम तरीके से पचास डॉलर, साठ डॉलर, सौ डॉलर, दस डॉलर, बीस डॉलर जो बेच रहे हैं, हम फ्री आ रहे हैं। कहाँ कहाँ आ रहे हैं? तो फ्लैश लोन बोट के अंदर ये ब्रोकरेज सिस्टम आप कह सकते हैं कि अलाउ नहीं है क्योंकि डिसेंट्रलाइज है, लेकिन एच एफ टी बोट जो हम आर्बिट्रेज, फिर स्पॉट, लीवरेज, डीसीए ला रहे हैं, उसके अंदर हम लाइव करने के तीन हफ्ते बाद देंगे, तो तीन से चार हफ्तों में सितंबर के लास्ट वीक में इसको लाइव करेंगे और अक्टूबर नवंबर से देने लगेंगे। लेकिन लीवरेज ट्रेडिंग जो हम अभी फॉरेक्स के अंदर लेके आ रहे हैं, उसके अंदर आप इमीडिएट ब्रोकरेज या ब्रोकर भी बन सकते हैं along with C to C referral system के। यानी कि इसका मतलब ये हुआ कि आपका मन करे तो आप यहाँ पे ट्रेडर भी आ जाओ, आपका मन करे तो आप यहाँ ब्रोकर भी आ जाओ, कोई पैसा नहीं है, फ्री फ्री। और आप जितने भी यूजर यहाँ पे लाएंगे उनका भी बोट को एक्टिव करने का कोई पैसा नहीं है, फ्री। तो market में जो साठ डॉलर या एक सौ चालीस डॉलर या एक सौ पचास डॉलर या दो सौ डॉलर ये सब बांट रहे हैं, यकीन मानिएगा वो सारा क्राउड आप द्वारा आ सकता है। और मैं बता दूं, ब्रोकर चैनल के लिए हमने ऑलरेडी एम्प्लॉयज रखने शुरू कर दिए हैं स्टेट वाइज। आप में से किसी की भी क्षमता अगर ऐसी है, उसने कहीं कॉर्पोरेट में काम किया है या उसका कॉर्पोरेट का एक्सपीरियंस है या finance का एक्सपीरियंस है, बैंकिंग का एक्सपीरियंस है, इंश्योरेंस का एक्सपीरियंस है या कमोडिटी का एक्सपीरियंस है, स्टॉक market का एक्सपीरियंस है, आप यहाँ पे सादर आमंत्रित हैं हमारी टीम में हिस्सेदारी लेने के। तो यहाँ पर दोस्तों as a trader, as a broker आ सकते हैं। एज अ ट्रेडर पचास परसेंट यूजर को मिलेगा जो भी ट्रेडिंग प्रॉफिट आएगा, पैंतीस परसेंट का बीस लेवल तक इसके अंदर आपको रेफरल रिवॉर्ड मिलेगा और पंद्रह परसेंट यहाँ पे प्लेटफॉर्म रखेगा। और अगर आप यहाँ पर आते हैं एज अ ब्रोकर तो साठ परसेंट यूजर को मिलेगा, बीस परसेंट चार लेवल का यहाँ पे रेफरल रिवॉर्ड आपके यूजर को मिलेगा, पंद्रह परसेंट आपको ब्रोकर कमीशन मिलेगा और पांच परसेंट यहाँ प्लेटफॉर्म का होगा। पंद्रह परसेंट जो ब्रोकर कमीशन मैं बता रहा हूं उसमें भी आप यहाँ पे प्राइम ब्रोकर बनेंगे और आप अपने नीचे इंट्रो इंट्रोडक्टरी ब्रोकर बना सकते हैं, वो अपने नीचे ब्रोकर बना सकता है और ब्रोकर के नीचे रिटेल ब्रोकर बन सकता है। तो यहाँ पर आप अपने नीचे तीन लेवल का एक तरीके से ब्रोकर सिस्टम खड़ा कर सकते हैं और उनके नीचे जितने भी आपके क्लाइंट हैं, जितने भी आपके क्लाइंट हैं वो सारे क्लाइंट आपके खड़े कर सकते हैं। चार लेवल का आप कह सकते हैं एक तरीके से अपना रिवॉर्ड, जहां पे बीस परसेंट का उनको रिवॉर्ड मिल रहा होगा। तो ये बीस परसेंट कैसे होगा कि अगर कोई क्लाइंट टू क्लाइंट ब्रोकर में आता है तो दस परसेंट, दूसरे में पांच, तीसरे में तीन और चौथे में दो। तो ये बीस परसेंट इस तरीके से बढ़ जाएगा। बाकी इस पीपीटी की पूरी चीज या इसकी पूरी कैलकुलेशन आप कांटेक्ट कर सकते हैं अल्सा और सूरज और मरीना। आप अपनी पॉकेट मीटिंग्स कर सकते हैं। आपका यहाँ पे सब्सक्रिप्शन हो बोट का एज अ यूजर, आपका यहाँ पे सब्सक्रिप्शन हो ब्रोकरेज का एज अ ब्रोकर। मेरे हिसाब से दोनों चीजें हमने फ्री दी हैं और आपके सामने है। तो बहरहाल मैं यहाँ पर ये चीज समझाना चाह रहा था आपको कि जितनी भी तरीके से आप WyScale को देखेंगे या जितनी भी तरीके से आप WyScale को यहाँ पे पाएंगे, तो यहाँ पे वैरायटी ऑफ प्रोडक्ट हम लोग डे बाय डे ऐड कर रहे हैं और हर तरीके की कम्युनिटी, जैसे WyScale market मैंने खोल दिया है बोर्ड के माध्यम से, या उसके साथ साथ आप कह सकते हैं स्टेकिंग के माध्यम से WYZTH को हम लिस्ट कर रहे हैं, फार्मिंग के माध्यम से WYZTH और डब्ल्यू आई एस दोनों यहाँ पर आ जाएंगे, फिक्स रिटर्न और स्ट्रेटजी, इन दोनों के ऊपर भी हम बहुत बढ़िया प्रोडक्ट अगले छह महीने के अंदर यहाँ पे डिलीवर करने की तैयारी में हैं। और साथ ही में उसके अलावा लेंडिंग, बोरोइंग और आप कह सकते हैं उसके साथ साथ लिक्विड लोन, ये दो चीजें हम यहाँ पे और लिक्विड स्टेकिंग, ये तीन चीजें लगभग हम अगले कह सकते हैं बारह महीने के अंदर दे देंगे। तो मुझे ऐसा लगता है अगले अट्ठारह महीने के अंदर WyScale एक Crypto इन्वेस्टिंग प्लेटफॉर्म बन जाएगा, जिसपे ना केवल C to C referral reward होगा बल्कि उसके अलावा ब्रोकर भी होगा। ये ब्रोकर तमाम तरीके से वो लोग हो सकते हैं जो स्टॉक ब्रोकिंग में काम करते हैं, फॉरेक्स में काम करते हैं, इनके अलावा कमोडिटी में काम करते हैं, और तमाम वो लोग हो सकते हैं जो आप या आप में से हैं और वो ब्रोकरशिप में आ जाएं। तो मेरा आज यही समझाना था। कल भी हालांकि मैं कुछ ऐसा ही बारह बजे की मीटिंग में समझाने वाला हूं। बाकी कई तरीके से मैंने आप सभी लोगों को समझाया है कि अब हमारा जन्म होने जा रहा है। हम एक तरीके से अपनी ब्लॉकचेन, अपने नेटिव कॉइन और मल्टीपल तरीके से ऑर्गेनिक तरीके से market में आ चुके हैं। आप बहुत सारी तरीके से हम लोगों को यहाँ पे टच बेस में ला सकते हैं, हमें सुन सकते हैं, हमें देख सकते हैं। और मैं फिर से बोल रहा हूँ, market में आप में से बहुत सारे लोग हैं जो इधर उधर लगे हैं। मैं यकीनन कह सकता हूं हमारे साथ भी जुड़ जाइए, क्योंकि लॉन्ग टर्म अप्रोच में आप हमारे साथ शायद वहां से भी बाहर आ सकेंगे। तो आज के लिए इतना ही। बाकी चार या तीन क्वेश्चन लेते हैं एक एक करके, तो हैंड रेज कर सकते हैं, जिस जिसको हैंड रेज करना है वो हैंड रेज कर सकते हैं और यहाँ पर हम आपके सवालों का उत्तर भी दे सकते हैं। तो हैंड रेज अगर कोई करना चाहे तो कर लीजिए। किसी का कोई सवाल? ये चौहान साहब हैंड रेज कर रहे थे, संजय चौहान जी शायद।
किसी का कोई सवाल है? विनोद मंडल जी, विजय जी, सुनील भवसर साहब, सुजीत जी, सोमनाथ शर्मा जी, संयुक्ता रथ जी। हाँ, किसी ने हैंड रेज किया है? मोहसिन मंसूरी, इनको अनम्यूट कर दीजिए। सोमानी जी आप कर सकते हैं?
सर कर दिया, अनम्यूट का
पंडा जी, सल...
नमस्ते सर, नमस्ते।
ऑप्शन दे।
जी जी, सलाम वालेकुम मोहसिन भाई, बताइए।
वालेकुम अस्सलाम सर। मेरा क्वेश्चन ये था कि अपन लिस्टिंग के बाद भी बर्निंग प्रोसेस स्टेकिंग के अंदर रहेगी या फिर सिस्टम के पास वो प्रॉपरली पूरा स्टेक रहेगा?
वेरी वेरी गुड क्वेश्चन। मतलब आपने सवाल पूछा तो मेरा दिल बहुत खुश हुआ। देखिए मोहसिन साहब ने जो सवाल पूछा है दोस्तों, मुझे नहीं पता आप में से क्यों इस सवाल को अपने जहन में नहीं लेके आए हैं, बट आपको शायद ये सवाल अपने जहन के अंदर जरूर लेके आना चाहिए था। और मैं इनके सवाल का उत्तरदायी तरीके से उत्तर देना चाहता हूँ। ये देखिए, ये हमारे नल एड्रेस पे WyZth बर्न हो रहे हैं, ठीक है। आपको यहाँ दिखाई दिया पड़ रहा है, ये टोटल WyZth है, आप यहाँ देख सकते हैं जितने बर्न हुए हैं, तिरालीस हजार एक सौ ग्यारह WyZth अब तक बर्न हो गए हैं। ये नल एड्रेस है, नल एड्रेस से ब्लॉकचेन से कोई भी यहाँ से इसको नहीं निकाल सकता। इसका मतलब क्या है, जो मोहसिन साहब ने पूछा, मोहसिन साहब ने पूछा कि साहब आपके ये जो WyZth हैं यहाँ पे जो हमें दिखाई पड़ रहे हैं, जिसको आपने यहाँ पे लिखा है, ए, यहाँ पर लिखा है कि ये छह करोड़ तेरह लाख WyZth है। छह करोड़ तेरह लाख WyZth में से एक करोड़ WyZth market में है और पांच करोड़ तेरह लाख WyZth मेरे पास। उसके अलावा यहाँ पर टोटल आप कह सकते हैं इसकी मैक्सिमम सप्लाई इंफिनिटी है, लेकिन ये सिर्फ दस करोड़ से शुरू हुए थे, पांच करोड़ प्री माइन, पांच करोड़ माइन। पांच करोड़ माइन में से ही आज की तारीख में छह करोड़ लाख जो आपको दिख रहे हैं उसमें से सिर्फ एक करोड़ तेरह लाख ही माइन है, बाकी के पांच करोड़ प्री माइन है। तो इसका मतलब अगर ये कल को मान लीजिए चालीस करोड़ भी हैं तो पांच करोड़ प्री माइन उसमें जिंदगी भर ऐड रहेंगे। लेकिन हम लोगों ने यहाँ पे एक तरीका निकाला कि हम लोग स्टेकिंग के माध्यम से यहाँ पर ला रहे हैं और उसके अगेंस्ट में हम लिक्विडिटी कौन सी ले रहे हैं, यूएसडीटी की। बहुत अच्छा सवाल पूछा मोहसिन भाई आप, और उस दिन के लिए कर रहे हैं कि हमारे प्रोटोकॉल में पूरे चार करोड़ WyZth गए, जो कि मैंने मीटिंग की शुरुआत में या बीच में बोला कि मैं ढाई करोड़ ही WyZth बेचूंगा, करेक्ट, और साढ़े तीन और मान लीजिए पचास लाख और बाद में मैंने दे दिए, तो चार से पांच करोड़ जो प्री है वो सब हम यहाँ गला देंगे। टोटल यहाँ पे पांच करोड़ WyZth सब गल जाने हैं, सब खत्म हो जाने हैं। और आप कह सकते हो कि जितने भी WyZth आपको यहाँ पर दिखाई देंगे आने वाले टाइम में, जितने भी WyZth आपको यहाँ आने वाले टाइम में दिखाई देंगे, मेरी स्क्रीन शेयर हो रही है सर?
जी सर, जी सर, हो रही है।
हो रहे सर, हो रहे।
जितने भी आपको WyZth यहाँ पे दिखाई देंगे वो सारे के सारे WyZth आप यहाँ ब्लॉकचेन पे देख पाएंगे। यहाँ पर जो आपको आज की तारीख में बर्न WyZth दिखाई दे रहा है तिरालीस हजार WyZth, ठीक है। ये वैल्यू इसलिए दिख रही है कि बीस डॉलर से हमने मल्टीप्लाई कर रखा है। तो ये पांच करोड़ पूरा यहाँ बर्न हो जाएगा और जिस दिन पांच करोड़ बर्न हो जाएगा दोस्तों, उस दिन के बाद जो WyZth निकलता है साल में, वो निकलता है मात्र अड़तालीस लाख। अड़तालीस लाख मतलब है चार लाख महीने का, यानी कि लगभग लगभग आप कह सकते हैं बारह हजार रोज। ये कैसे आप देखते हैं, आप यही कैलकुलेशन कर सकते हैं। बारह सेकंड का यहाँ पे ब्लॉक एक्सप्लोरर है, हर बारह सेकंड के अंदर दो WyZth निकल रहा है। आप सोच नहीं सकते, मोहसिन भाई का जो सवाल है वो एक रुपए से लेकर और मुझे ऐसा लगता है बीस डॉलर से भी ऊपर तक का है। तो ये जो कारवा अभी चलेगा हमारा, ठीक है, आठ रुपए से, पांच रुपए से, चार रुपए से, जितने भी लोग इसे लॉन्ग टर्म के लिए संभाल के रखेंगे इंक्लूडिंग मी, उतने ही लोग WyZth को मैं लिख के दे सकता हूं बीस डॉलर भी कम भाव है। इसलिए कम भाव है कि जब ये यहां पर छह करोड़ तेरह तेरह लाख में से पांच करोड़ गल जाएगा, पांच करोड़ गल जाएगा तो दोस्तों साल का तो सिर्फ अड़तालीस लाख ही निकल रहा है। तो ये तो आप सब अभी गला दोगे, दो हज़ार पच्चीस तक खत्म हो गया खेल। अब दो हज़ार पच्चीस के बाद यहाँ पर, अब दो हज़ार पच्चीस के बाद यहाँ पर जो भी शुरू होगा वो बेसिकली क्या शुरू होगा, तो दो हज़ार पच्चीस के बाद यहाँ पे जो भी शुरू होगा भाव वो लिमिटेड सप्लाई के साथ होगा, और वो सप्लाई कितनी है, मात्र अड़तालीस लाख। तो आप खुद समझ लीजिए कि इसका भाव क्या होने वाला है। तो मेरे हिसाब से मोहसिन भाई आपको अपने सवाल का उत्तर मिल गया होगा कि यहाँ पे जितने भी WyZth हैं वो सारे WyZth हम लोग गला रहे हैं प्री माइंड वाले, और जिन लोगों के पास WyZth बचेगा वो वही कैलकुलेशन बचेगी जो प्री माइंड के अलावा होगी। सिस्टम यहाँ पे अड़तालीस लाख से ज्यादा WyZth साल में जनरेट नहीं कर सकता, क्योंकि आज वो नोड मेरे पास है तो उसे मैं जनरेट कर पा रहा हूं, कल को वो नोड मुझे चाहते ना चाहते हुए पब्लिक करनी ही पड़ेगी। तो आप में से बहुत सारे लोग उस नोड को भी ले लेंगे, डायरेक्टली भी ले सकते हैं, इनडायरेक्टली भी ले सकते हैं, डिसेंट्रलाइज सिस्टम है, ब्लॉकचेन डिसेंट्रलाइज। लेकिन उस टाइम पे जो WyZth का भाव होगा मेरे हिसाब से बीस डॉलर से ज्यादा का होगा। और अगर मैं एक चीज और बता देता हूं दोस्तों, ये जो अभी हमने काम कर रहे हैं ये लोगों को समझ में बिल्कुल नहीं आएगा। कुछ लोग कहेंगे ऐसी कर रहा है, पागल है, बेकार है। देखिए अगर हम कॉइन मार्केट कैप पे जाएं, ये कॉइन मार्केट कैप है, यहाँ पे अगर हम चेन रैंकिंग के अंदर जाएं तो चेन रैंकिंग में ये सॉरी सॉरी अगर हम यहाँ पे विदाउट चेन रैंकिंग जाएं तो विदाउट चेन रैंकिंग में आप यहाँ पे मार्केट कैप देख लीजिए, ठीक है, आपको मार्केट कैप दिखाई दे रही है। तो अगर आप यहाँ पे देखें तो ऊपर की जो सौ है, सौ एसेट्स है ना, उनकी मार्केट कैप कितनी है, तो मार्केट कैप का कॉलम है एक दो तीन चार पांच, ये मार्केट कैप का कॉलम है, ठीक। तो आप यहाँ देख सकते हैं कि जिस दिन हम बीस डॉलर के भाव में आ जाएंगे ना दोस्तों, हम लोग यहाँ टॉप ट्वेंटी एट थर्टी के अंदर होंगे।
और अगर हमने बीस डॉलर से इसका भाव पचास डॉलर हो गया तो हम यहाँ टॉप ट्वेंटी के अंदर होंगे। और आप सोच नहीं सकते कि आज मोहसिन भाई ने क्या सवाल पूछा है और उसका मैंने क्या उत्तर दिया है। लेकिन हकीकत में जो इतने दूरदर्शी लोग हैं, मुझे खुशी है कुछ लोग हैं उनमें से जिनमें से मोहसिन भाई भी हैं। और WyZth आपको हर वक्त बेचना है, हर वक्त खरीदना है, क्योंकि आप स्टेकिंग में, फार्मिंग में या तमाम तरीके से कहीं ना कहीं पार्टिसिपेट कर रहे हैं। हाँ, जितना संभालना है वो आप देखो कैसे संभालना है, कितना संभालना है, कितना अडॉप्ट करना है। लेकिन यकीनन जो मोहसिन भाई का सवाल है बहुत दूरदर्शिता वाला है। और WyZth यहाँ पे प्री माइंड खत्म हो जाएंगे, इसलिए हमने प्रोटोकॉल लिए। और अगर ये खत्म हो जाएंगे तो जो माइन है वो अड़तालीस लाख निकलेंगे, तो अड़तालीस लाख WyZth ही market के अंदर आएंगे। ठीक है, एक करोड़ पब्लिक के पास है, उसमें से पचास लाख पब्लिक बेच देगी अगले एक साल के अंदर, पचास लाख रखेगी, जो पचास लाख रखेगी उसे भी पांच साल में बेच देगी, उसे भी नहीं रखेगी, या उसमें से पच्चीस लाख बिक जाएगा। तो अल्टीमेटली ये प्री माइंड वाला और जो पब्लिक वाला है तो खत्म ही हो जाना है। अभी एक करोड़ में से दस पंद्रह बीस लाख तो ऐसा होगा जो लोगों का खत्म ही हो गया, उन्हें पासवर्ड ही नहीं पता होगा, और मैं चाहते हुए भी नहीं दे सकता। तो मेरा यही कहना है कहीं ना कहीं कि अभी WyZth की दिन शुरू होने वाले हैं, WyZth का जन्म ऑथेंटिक तरीके से शुरू होने वाला है। और मैं फिर बता देता हूँ मोहसिन भाई के सवाल में कुछ एडिशन। देखिए, लोग सोचते हैं हम अपना टोकन लॉन्च कर दें, कोई सोचता है मैं अपना ब्लॉकचेन लॉन्च कर दूं, हो सकती है, लेकिन यकीन मानिएगा जब तक वस्तु के साथ आपके पास बाट नहीं होगा और उसे तोलने के लिए तराजू नहीं होगी तो उस वस्तु का मूल्य नहीं निकलेगा। उस वस्तु का मूल्य तभी निकलेगा जब ऑथेंटिक तरीके से आपके पास तोलने के लिए बाट हो और दोनों को तोलने के लिए तराजू हो। मतलब क्या है, कॉइन या टोकन का भाव बनाने के लिए फ्रॉम the day first आपको लिक्विडिटी चाहिए, और उस लिक्विडिटी को और कॉइन के भाव को चलाने के लिए आपको वो अप्रोप्रिएट अमाउंट ऑफ तराजू चाहिए जहां से वो सारी चीजें आप मेंटेन कर सको। ये आप वाला जो वर्ड है वो रिलेटेड टू है मेरी सीट, लेकिन एक टाइम ऐसा आएगा जहां पर मेरी सीट रिप्लेस हो जाएगी market की डिमांड एंड सप्लाई से, फिर market ही उसे बेच रहा होगा, market ही खरीद रहा होगा। But it will take time, उसमें टाइम लगता है, क्योंकि शुरुआत में अगर मेरे ही खेत में सिर्फ मोती निकल रहा है तो बेच बेचने वाले वेंडर भी मुझे बनाने पड़ेंगे, खरीदने वाले ग्राहक भी मुझे लाने पड़ेंगे, और ज्वेलर से यहाँ मिलना पड़ेगा या जोशी से मिलना पड़ेगा, सो that कि वो मोती की डिमांड बनाए। तो ये सवाल अच्छा था। बहरहाल मोहसिन भाई आपका उत्तर आपको मिल चुका होगा। दूसरा सवाल ले लेते हैं राज बीज के नाम से जो है, अनम्यूट कर दीजिए इनको।
हाँ सर, अनम्यूट कर दिया है।
मिस्टर राज भी आपका जो भी नाम है।
अ, हेलो।
जी हाँ जी, हाँ जी, नमस्ते।
Yes sir, good evening sir.
Good evening sir, नमस्ते।
एबी सर पे 2021 से सिस्टम से जुड़ा हूँ।
क्वेश्चन, क्वेश्चन बताओ, फास्ट क्वेश्चन।
यूली से लेके जब हाँ, क्वेश्चन एक्चुअली मेरा यही था, उसका आंसर ऑलरेडी आपने दे चुका है सर। पिछले तीन चार साल से होल्डिंग है मेरा। मुझे ट्वेंटी डॉलर में ही बाहर पड़ना है सर सिस्टम से।
जी
इससे मैं अगले दो साल तीन साल जो भी है होल्डिंग करने वाला हूँ सर। मुझे बस वही क्वेश्चन था आपके पास और आपने उसका ऑलरेडी आंसर दे चुके हैं सर।
हाँ, मैं थोड़ा सा और एलिबरेट करता हूँ।
बस जी वही।
देखें राज जी, मेरे पास ऑलरेडी ये इनफाइनाइट क्वांटिटी है, लेकिन आज भी मैंने आपको बताया कि मैं पर क्वार्टर पचास लाख से ज्यादा मार्केट में नहीं दूंगा। क्यों नहीं दूंगा? क्योंकि अगर मैंने एक रुपए, दो रुपए, पांच रुपए, सात रुपए, दस रुपए, बारह रुपए, बीस रुपए में ये पांच करोड़ दे दिया तो मेरा तो पूरी मंडी लुट जाएगी, मैं तो जिंदगी भर बर्बाद हो जाऊंगा। क्यों?
Yes sir, yes.
मेरे पास आएगा वो आएगा ही सिर्फ अड़तालीस लाख, और वो नोड भी अभी जैसी मैं पब्लिक करूंगा ब्लॉकचेन, उस नोड में आप भी लगा सकते हो। आप में से कुछ लोग टेक्निकल होंगे जो कल को WyZth की नोड को डायरेक्टली गिटहब से अपने पास प्लेस कर लेंगे। सच्चाई है ये, कोई भी कर सकता है। अभी तो मैंने कर रखा है क्योंकि आप लोग वहां इंटरेस्टेड नहीं हो, लेकिन आने वाले टाइम में कोई गोरा, कोई काला, कोई पीला, कोई नीला, कोई गुलाबी, कोई ऐसा टेक्निकल जरूर आएगा जो गिटहब पे जाएगा और सिंपल नोड को प्लेस कर देगा। तो जो अड़तालीस लाख मेरे पास आ रहे हैं उसमें हिस्सा बटने लगेगा। हो सकता है वो आठ लाख ले जाए, हो सकता है पांच लाख ले जाए, हो सकता है बीस लाख ले जाए, अकॉर्डिंग टू नोड, जितना नोड लगेगा। अच्छा, नोड पे खर्चा होता है, प्लस नोड सेटअप पे आप कह सकते हो सर्वर लगता है, कोई भी लगा सकता है। महीने का तीन चार हजार डॉलर, चार हजार डॉलर में अगर आपके पास WyZth मान लीजिए पूरे महीने के अंदर चार लाख में से आप एक लाख ले जा रहे हो फ्यूचरिस्टिक बन के, तो भाई साहब आप तो माला माल बन जाओगे। तो बेसिकली मैं खुद राशनिंग से चल रहा हूं, मैंने इसकी स्टैट बना रहा हूं, रोज दिमाग लगा रहा हूं। तो अगर आपके पास कैसे भी माइग्रेशन से किसी भी तरीके से WyZth है, तो मेरे हिसाब से आपको ये देखना है कि अगर आपकी पैसे की नीड और ग्रीड नहीं है, या थोड़ा थोड़ा खाना चाहिए, क्योंकि आदमी के पास अगर स्वादिष्ट भोजन भी है और उसको डायबिटीज है तो थोड़ा सा उसको मुझे ऐसा लगता है मीठा खाना चाहिए। तो जब आपको लगे किसी त्योहार पे या अपने मन से, तब आपने WyZth अपने भाव में बेच लिया कि मान लीजिए आपने मन करा यार WyZth अगर बीस रुपए आ जाए तो मैं एक हजार बेचूं, तो आपने एक हजार बेच लिए। फिर आपने कहा यार WyZth अगर सौ रुपए आ जाए तो मैं दस हजार बेचूंगा, तो आपने दस हजार बेच लिए। आपने कहा WyZth अगर यहाँ पे दस डॉलर आ गया आपकी बार, हजार रुपए आ गया तो मैं दो हजार बेचूंगा, तो आपने दो हजार बेच लिए। तो ये आपको भाव तय करना है, करेक्ट? तो मेरे हिसाब से आपका आंसर भी मिल चुका।
Yes
बहुत अच्छे सवाल थे आप दोनों के, मैं बहुत इंप्रेस हूँ।
yes sir.
हमारी कम्युनिटी इस तरीके से सोच रही है, बहुत ऑर्गेनिकली हम लोग आगे जा रहे हैं, और भगवान करे, अल्लाह ताला करे, वाकई में ही हम जिस तरीके से सोच रहे हैं हमने अचीव करा, तो तमाम लोग जो ये सोचते थे कि एमएलएम के अंदर या नेटवर्किंग या रेफरल के माध्यम से सिर्फ स्कैम होते हैं, हम मील का पत्थर साबित होने वाले हैं, और मुझे ऐसा लगता है हम होंगे ही इंशाअल्लाह। Thank you so much mister Raj, thank you so much Mohsin भाई। और कोई सवाल पूछना चाहे, किसी का सवाल?
किसी का सवाल? आप अपना हैंड डाउन कर दीजिए मिस्टर राज। किसी का कोई सवाल, कोई पूछना चाहे? कोई सवाल नहीं है किसी का? अचंभा है मुझे। देखें दोस्तों, मैं फिर से थोड़ा सा यहाँ बोलना चाहूंगा लास्ट में। मेरी इच्छा है कि मैं वाई चेन को लाइफ टाइम, लाइफ टाइम ऐसे मोड पे ला दूं जहां पे ये अपने मोड में काम करे। और यही इच्छा मेरी है कि मैं WyScale को ऐसा ब्रोकरेज प्रोडक्ट बनाऊं जो Crypto ब्रोकरेज के अंदर नामी ग्रामी हो। और इसके लिए मैंने जैसा भी बताया, मैं सेल्स की टीम भी लगा रहा हूं। आप में से जितने लोग स्टेट वाइज काम कर सकते हैं हमारे साथ, मलिना से संपर्क करें, अपना सीवी भेजें और इमीडिएटली हम लोग रिक्रूटमेंट पे ऑन है। ऑलरेडी हमने अपने यहाँ community growth manager, community growth head India रख चुके हैं, स्टेट वाइज हम रख रहे हैं। उड़ीसा का भी हमारा आज फाइनल हो गया है और वेस्ट बंगाल, कोलकाता का हम करने वाले हैं, गुजरात में करने वाले हैं, महाराष्ट्र में करने वाले हैं। आप में से जितने लोग फुल टाइम आ सकते हैं आओ, खुल के आओ। और क्योंकि ये ऐसा डाओ सिस्टम मैं बना रहा हूं, अभी मैं एप्लीकेशन आपको दिखाऊं सबको, आपका दिल खुश हो जाएगा। लेकिन धीरे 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 हम इसको बना रहे हैं। और मैं देखो यहाँ पे दिखा देता हूं, मैंने एक बार जूम में भी बोला था, ये मैं गवर्नेंस बना रहा हूँ। अभी मेरी यहाँ पे रीडिंग चल रही है, रीडिंग के साथ मैं लिख रहा हूँ, लिखने के साथ उसको डेवलप करूंगा, डेवलप करके आप लोगों को मौका दूंगा। ये पूरा गवर्नेंस बना रहा हूँ और गवर्नेंस दो बना रहा हूँ। एक गवर्नेंस बना रहा हूँ वाई चेन का, जिसके अंदर हमारी कोर टीम में तेरह लोग, सोलह लोग थे, जिसमें से मात्र चार या पांच लोग ही आज मेरे साथ हैं। तो जाहिर सी बात है बाकी लोग उस गवर्नेंस में अपने आप रिजेक्ट हो जाएंगे। गवर्नेंस के सवाल ऐसे होंगे कि वो उसका आंसर नहीं दे पाएंगे, तो उसमें मेरी गलती नहीं है। लेकिन जो पांच लोग आज मेरे साथ हैं, यकीन मानिएगा कि अगर पूरा हमारा यहाँ पर सिस्टम बनता है बहुत बड़ा, तो उन लोगों के पास भी धन की अपार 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 आप कह सकते हैं अथाह होगी। जैसे मान लीजिए कोई भी गवर्नेंस आज इथेरियम का है, ट्रॉन का है, और मुझे ट्रॉन नहीं बनना, इथेरियम नहीं बनना, मुझे बिटकॉइन नहीं बनना, मुझे WYZTH ही बनना है। तो मैं कभी ये नहीं बोल रहा हूं कि मुझे उन जैसा बनना है, नहीं, मुझे WYZTH ही बनना है। मैं जीवन में हमेशा WYZTH ठीक हूँ और मुझे कोई ये चाह भी नहीं है कि हम वर्ल्ड वाइड कहीं जाएं, हम धीरे धीरे बढ़ जाएंगे। हम मैं असली बात है कि हमें काम करना है, क्रेडिबिलिटी लानी है, क्रेडिबिलिटी के साथ हमें एक तरीके से आप कह सकते हैं पोर्टेबिलिटी लानी है, जिसमें सारी ब्लॉकचेन के साथ हम लोग होंगे। कल यहाँ पर एएमए पे ट्विटर पे इतने अच्छे सवाल पूछे और मैंने बाई चांस अच्छे मूड में इतने अच्छे आंसर दिए हैं, आप में से सब लोग जाके सुन सकते हैं। अगर ट्विटर अकाउंट नहीं है, ट्विटर अकाउंट बना लो। तो मेरा यहाँ पे ये समझाना है कि मैं गवर्नेंस यहाँ बना रहा हूँ, एक गवर्नेंस मैं बना रहा हूँ यहाँ पर, तो आप देखो कि आप कौन सी गवर्नेंस में आओगे। और आज चाहे अलसा हो, मलिना हो, सूरज हो, या और, और भी हमारे टेक्निकल एम्प्लॉय हैं जो आप कह सकते हैं टेक्निकली इन्वॉल्व रहते हैं हमारे साथ, सब लोगों के लिए मैं यहाँ पर एक टोकोनॉमिक्स या कोइनोमिक्स लेके आ रहा हूँ। जैसे आप यहाँ पर अगर देखेंगे, मैंने कई बार जूम में दिखाया है, अगर आप यहाँ पे एप्टॉस में जाएंगे, पढ़ना लिखना बहुत जरूरी है दोस्तों, मैं तो सब उसी से ही कर रहा हूँ, नहीं तो मैं एकदम अनपढ़ छाप आदमी हूँ। ये अगर आप यहाँ एप्टॉस पे जाएंगे तो एप्टॉस पे आपको देखो ये दिखाई देगा, अभी हमारे पे भी दिखाई दे जाएगा आप सब लोगों को। ये अगर आप यहाँ आते हैं तो ये एलोकेशन दिखाई दे रहा है, तो ऐसी हमारी एलोकेशन यहाँ दिखाई देने वाली है, कम्युनिटी या अर्ली अडॉप्टर, दूसरा कोर कंट्रीब्यूटर, कोर कंट्रीब्यूटर्स में आएगा मलिना हो गई है, अलसा हो गई है, सूरज हो गया है, या और तमाम एम्प्लॉय, ये कोर कंट्रीब्यूटर्स हैं। फाउंडेशन के अंदर आएंगे ये गवर्नेंस वाले, हमारे कोर कमेटी में जितने तीन चार पाँच छह जितने भी लोग होंगे, और जो कम्युनिटी है वो वो कम्युनिटी होगी जो खरीद बेच स्टेक जहां से भी लेके आ रही होगी। सेम चीज इनका अनलॉक प्रोसेस होगा, तो हर किसी का यहाँ पे कॉइन अनलॉक होगा और अनलॉक प्रोसेस में उसको वो कॉइन मिलेगा और वो उसको बेच सकता है, एंजॉय कर सकता है। तो आज मात्र सैलरी के ऊपर चाहे दस हजार हो, बीस हजार हो, पचास हजार हो, एक लाख हो, वो सैलरी के ऊपर कोई ऐसा नहीं है कि जिंदगी भर रहेगा, क्योंकि ये वर्ल्ड डिफरेंट है। यहाँ पर अगर कोर कंट्रीब्यूटर में ना हमारे साथ चार साल से है, सूरज हमारे साथ काफी टाइम से है, और बच्चे हैं हमारे जो टेक्निकल काफी टाइम से हैं, आज वो अगर एक सक्सेसफुल प्रोजेक्ट को डिलीवर करते हैं मार्केट के अंदर, वो हिस्सेदार हैं। अगर हमारे अर्ली अडॉप्टर हैं वो हिस्सेदार हैं, हमारे फाउंडेशन के अंदर अगर लोग आते हैं गवर्नेंस से, वो हिस्सेदार हैं। अपार्ट फ्रॉम कम्युनिटी, कम्युनिटी देखो ना यहाँ पे भी चालीस परसेंट कम्युनिटी और बाकी सब हिस्सेदार हैं, और इनका अनलॉक प्रोसेस भी लिखा हुआ है। तो ऐसे ही मैं सेम बिल्कुल ऐसे करके जाना चाहता हूं। कल को मुझे नहीं पता मैं कितने साल जीऊंगा, लेकिन मैं नहीं भी जीऊंगा तो भी यहाँ पे वाई चेन ब्लॉकचेन अमर हो जाएगी, तो भी यहाँ पे WyScale as a platform crypto investing अमर हो जाएगा। और आप में से बहुत सारे लोग इस वाली जूम को यादगार रखेंगे कि एजी ने एक बार ये बात बोली थी, और मैं इसी तरीके से ऑलरेडी पिछले चार साल से चल रहा हूं और आगे भी इसी तरीके से ही मैं चलता रहूंगा। तो काफी सवाल हमारे हो गए हैं, किसी और किसी का कोई सवाल पर्टिकुलर कोई पूछना चाहे किसी भी चीज से रिलेटेड, किसी का कोई सवाल? कोई सवाल नहीं। तो दोस्तों आज की मीटिंग यहीं पे कंप्लीट करते हैं। कल सुबह साढ़े सात बजे हमारी इंटरनेशनल मीटिंग है। मैं सबको बता नहीं रहा हूँ, कल आप आएंगे तो कल आपको पता चल जाएगा। लॉस विकास एक जगह है यूएस में, वहां पर WyScale की पहली मीट एंड ग्रीट समिट हो रही है। आ, समानता चैन जो हमारी ऑस्ट्रेलिया से ग्लोबल एम्बेसडर हैं या ग्लोबल कम्युनिटी ग्रोथ हेड हैं, वो वहां पर तकरीबन इस मीट एंड ग्रीट को छह दिन कर रही हैं, जहाँ पे यूएस के तमाम लोग हमसे मिलके आ रहे हैं। आप यकीन मानिएगा, मैं रोज डेली यूएस की मीटिंग में इतना बिजी हूँ, और मतलब मेरा एक बड़ा पेट डायलॉग है, गोरे हमसे बहुत प्रभावित है, और कहीं ना कहीं मुझे ऐसा लगता है और हाँ मुझे आभास हो रहा है कि बहुत बड़ी कम्युनिटी, इंटरनेशनल कम्युनिटी जेन्युइन जेन्युइन हमारे साथ आने वाली है। तो दोस्तों अपना अपना कंट्रीब्यूशन दो। आपको अगर भगवान ने, अल्लाह ताला ने किसी चीज़ से नवाजा है जो कि आपके अंदर एक नेटवर्किंग डोमेन के अंदर काम करने की चेष्टा है, उसको बखूबी लेके आओ, बाहर निकालो। और उसके साथ साथ हम तमाम तरीके से जो भी इन्वेस्टिंग पर्पस है Crypto में या Crypto के द्वारा, वो सारी चीजें हम लाइव कर रहे हैं। उसका जो भी यूटिलाइजेशन है हम वो भी लाइव करने में जा रहे हैं। और धीरे धीरे आपको समझ में आएगा कि एजी ने WyScale क्यों पकड़ा। ये लेट मैंने इसलिए पकड़ा, जो बीच की आप कह सकते हो थोड़ा टाइम हमारा खराब हुआ कि जिसको जाना था वो चला गया, जिसको कुछ करना था वो गायब हो गया। एजी आज भी आपके सामने है, कल भी आपके सामने था, परसों भी आपके सामने होगा। तो आदमी की परख समय से होती है, और ये तो कहते हैं कि बुरे वक्त में अगर परख हो जाए तो लंबे समय तक आदमी चलता है, जैसे जाना होता है वो बुरे वक्त में निकल जाता है। तो यहाँ पे आज भले ही मेरे साथ चार या पांच लोग हैं, जिनके साथ आप तमाम लोग हैं, और आप में से कुछ लोग सिर्फ सुनने के लिए ही आते हैं, लेकिन कहीं ना कहीं फिर मैं बता दूं कि सुनने से आपको यहाँ पर शायद होल्डिंग में भी पैसा बनने बनाने को मिलेगा, काम करके भी पैसा बनाने को मिलेगा, काम करवा के भी पैसा बनाने को मिलेगा, ब्रोकरेज करके भी पैसा मिलेगा। अल्टीमेटली आपको एक दिन रियलाइज होगा कि एजी सही था, सही है और सही रहेगा। तो आज की मीटिंग यहीं तक ही दोस्तों, थैंक यू सो मच। अच्छा, मनोज गोस्वामी जी का एक सवाल है, थोड़ा लेट आया लेकिन ले लेते हैं, लगा रहे हैं। और अभी मैं बता देता हूँ, छह महीने के बाद जो हमारा यहाँ पर वर्ल्ड वाइड रिवील होने वाला है इथेरियम के साथ, उसके बाद आप में से कोई ये भी नहीं पूछने वाला कि एजी कौन है। और दोबारा से मेरी आप जूम देखिएगा, लास्ट टू लास्ट जूम में मैंने बोला है कि पिछले चार साल से एक सौ सतासी हफ्तों से बारह बजे मैं संडे को आता हूं और अगले अठहत्तर हफ्ते और आने वाला हूं दिसंबर दो हज़ार पच्चीस तक। दिसंबर दो हज़ार पच्चीस के बाद ना एजी इस दुनिया में है, ना WYZTH में है, कहीं नहीं है। लेकिन ये पूरा प्लेटफॉर्म बाइनेंस तक लिस्ट हो जाएगा। और आप में से तमाम लोग जिस बात को नहीं समझ पा रहे हैं या गलती से किसी ने आपको किसी तरीके से बहकावे में कुछ भी कहा होगा, आपको रियलाइज होगा कि एजी ने एक दिन ये बात बोली थी। तो आज के लिए इतना ही, thank you so much, over to host, close the meeting.